नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मा रॉक्स के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे न्यूमोनिया की दवा के बारे में। न्यूमोनिया यानी कि ऐसी मेडिकल कंडीशंस की जिसके अंदर फेफड़ों में जो है वो सूजन आ जाती है, वहां पे म्यूकस भरने लगता है और पेशेंट को जो है वो बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तो ये होने के रीजंस वगैरह क्या है, किस तरह से उसका निदान हो सकता है, कौन सी दवाई उसके इलाज के लिए यूज की जाती है, तो उसके बारे में डिटेल में सीखते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं न्यूमोनिया के बारे में। तो ऐसे समझो कि आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना है, दवाइयों के बारे में सीखना है, तो आप medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं फार्मा रॉक्स के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं न्यूमोनिया के बारे में। तो न्यूमोनिया यानी कि ऐसी मेडिकल कंडीशंस की जिसके अंदर हमारे लंग्स के अंदर इन्फेक्शन होता है और उसके कारण क्या होता है कि वहां पे सूजन आ जाती है, जिसको कहते हैं कि इन्फ्लेमेशन होना। और स्पेशली ये जो बीमारी जो है वो एल्वियोली को अफेक्ट करती है कि जो एक छोटे से एयर सैक्स होते हैं हमारे लंग्स के अंदर, तो उसको सबसे ज्यादा असर होती है, वहां पे सूजन आ जाती है, वहां पे म्यूकस जमा होने लगता है और बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तो न्यूमोनिया जो एक टाइप का रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो लंग्स के अंदर सबसे अंदर का जो भाग यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो एल्वियोलीज होते हैं वहां पे जो है वो सूजन आ जाती है, वहां पे म्यूकस जमा होने लगता है। और ये जो पार्ट है वो स्पेशल इन्वॉल्व होता है कि जो हमारे बॉडी के अंदर ऑक्सीजन और CO2 का जो एक्सचेंज होता है कि जब हम ब्रीथिंग करते हैं उसके कारण हमारे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन और CO2 का एक्सचेंज होता है, जिसके कारण हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन लेवल भी अच्छे से बने रहता है। तो उसके लिए ये पूरी प्रोसेस जो है वो काफी जरूरी होती है। तो न्यूमोनिया में स्पेशली एल्वियोली पे ही असर होती है और ये होने के मेन तीन रीजन है कि कई बार आपको बैक्टीरिया के कारण इन्फेक्शन होता है तो वो भी आगे जाके न्यूमोनिया कर सकता है, वायरस इसके कारण होने वाले इन्फेक्शन भी न्यूमोनिया कर सकते हैं और फूक के कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो बैक्टीरिया के अंदर हम बात करें तो जो स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया करके जो बैक्टीरिया होता है कि जिसको न्यूमोकोकस बैक्टीरिया हम कहते हैं, तो जब भी कोई पेशेंट ये बैक्टीरिया से संक्रमित होता है तो उसके कारण जो है वो स्पेशली आगे जाके न्यूमोनिया की बीमारी हो सकती है। और ये जो बैक्टीरिया वो स्पेशली आपके बॉडी के अंदर ब्रीथिंग के थ्रू एंटर होते हैं कि जब भी आप ब्रीथिंग करते हैं तो हमारे एयर के थ्रू हमारे बॉडी के अंदर एंटर होते हैं। फिर जो वायरस की हम बात करें तो ह्यूमन इन्फ्लुएंजा जो वायरस है उसके कारण भी न्यूमोनिया हो सकता है। तो ये वायरस स्पेशली जो हमारे ब्रीथिंग के थ्रू जब हम सांस लेते हैं तो एयर टू एयर ये बैक्टीरिया या फिर जो ये जो वायरस है वो हमारे शरीर के अंदर एंटर होते हैं और उसके कारण भी आगे जाके फेफड़ों में जो है वो इन्फेक्शन करते हैं और उसके कारण न्यूमोनिया होने लगता है। फिर आरएसवी जो वायरस है जिसको रेस्पिरेटरी साइनसाइटियल वायरस कहा जाता है, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। उसके अलावा आप देखो तो जो कोविड नाइनटीन का जो वायरस था उसके कारण भी आगे जाके न्यूमोनिया का कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो इस तरह से अलग अलग वायरस जो है या फिर बैक्टीरिया है या फिर फूक के कारण ये बीमारी हो सकती है। अब उसके सिम्टम्स समझते हैं तो बहुत सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं न्यूमोनिया के अंदर। तो उसमें जो मेन सिम्टम्स है उसको हम यहाँ पे डिस्कस करें तो सबसे पहले पेशेंट को जो है वो काफी ज्यादा सिर दर्द होने लगता है, भूख कम हो जाती है, loss of appetite, mood swing होने लगते हैं। फिर हार्ट के ऊपर उसके असर देखे तो हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज होने लगता है। पेशेंट को जो है वो काफी ज्यादा ठंड लग रही है, हाई फीवर रहता है, मतलब कि टेम्परेचर जब पेशेंट का आप चेक करो तो जब आप फ़ारेनहाइट में वो टेम्परेचर मेजर करो तो वो टेम्परेचर जो है वो 105 डिग्री फ़ारेनहाइट जितना भी देखने को मिलता है। तो काफी ज्यादा जो है वो बुखार यहाँ पे देखने को मिलता है और साथ ही साथ पेशेंट को ठंड लगती है। दूसरे सिम्टम्स देखे तो मसल्स पेन करने लगते हैं, कमजोरी जैसा आप फील करते हैं, चेस्ट में आपको पेन होता है कि छाती में दर्द होता है, कफिंग होने लगती है, फिर ब्रीथिंग डिफिकल्टीज जो है देखने को मिलती है, नोजिया वॉमिटिंग भी होने लगता है, जॉइंट पेन करते हैं, फिर कई बार ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है या फिर ब्लड प्रेशर डिक्रीज होने लगता है, हार्ट रेट इंक्रीज होने लगते हैं। तो ऐसे बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस जो है वो देखने को मिलते हैं निमोनिया के अंदर। तो अब बात करते हैं उसके सिम्टम्स में देखो तो स्पेशली ये जो निमोनिया वाले जो लंग्स होते हैं, ऊपर वाला लंग्स जो है वो नॉर्मल है और नीचे वाले में आप देखो तो एल्वियोलिस के अंदर एक यहाँ पे जमा हुआ दिखने को मिलता है आपको, तो इसको हम कहते हैं कि म्यूकस जमा हो गया है। म्यूकस यानी कि जो फ्लैम जो हम कहते हैं, बलगम जो कहते हैं, वो काफी ज्यादा जमा हो जाता है आपके ये एयर सैक्स के अंदर, और जिसके कारण जो है वो ब्रीथिंग करने में डिफिकल्टी होती है और वहां पे जो है वो सूजन भी देखने को मिलती है कि ये वाले जो एयर सैक्स है, एल्वियोलिस है, वो नॉर्मल है, वहां पे कोई भी टाइप की सूजन नहीं है, वहां पे ना कोई म्यूकस होता है। पर जब न्यूमोनिया होता है तो वहां पे जो इस तरह से म्यूकस जमा होने लगता है कि जिसको कई बार हम कहते हैं कि फेफड़ों में जो है वो पानी भरने लग रहा है। तो पानी भरने का मतलब ये होता है कि जो एल्वियोज होते हैं वहां पे इस तरह से म्यूकस जो है वो काफी ज्यादा मात्रा में जमा होने लगता है और वहां पे जो है वो सूजन भी देखने को मिलती है। तो अब बात करते हैं उसके डायग्नोसिस की, तो कैसे पता चलेगा कि किसी को न्यूमोनिया हुआ है? तो उसके लिए प्रॉपर एक चेस्ट एक्सरे किया जाता है कि एक्सरे करने से पता चलता है कि न्यूमोनिया की कंडीशंस कितनी सीवियर है, कितना ज्यादा कफ या फिर जो म्यूकस है वो जमा हुआ है आपके फेफड़ों के अंदर। फिर दूसरा सीबीसी टेस्ट किया जाता है, ब्लड टेस्ट खास किया जाता है, उससे भी पता चलता है। उसके अलावा ब्लड सीआरपी टेस्ट भी किया जाता है कि सीआरपी टेस्ट से पता चलता है कि शरीर में इन्फेक्शन कितना ज्यादा है, सीवियरिटी कितनी है डिसीज की, तो उससे पता चलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इन्फेक्शन या फिर जो इन्फ्लेमेशन की जो सीवियरिटी है उसके लिए यहाँ पे एक नंबर मिलता है हमें जब ये टेस्ट परफॉर्म किया जाता है। तो उसके कारण देखो कि जब उसका लेवल जो है वो स्पेशली एक या फिर उससे कम है तो उस वक्त जो है वो काफी लो रिस्क माना जाता है।